जब विपक्षी इंडिया गटबंधन में सीटों के वटवारे को लेकर कोई गतरोध चल रहा होता है तो गोधी वीडिया पूरे गाजे बाजे के सार्थ जोर शोर से उसका प्रचार करता है मगर जब सत्ता पक्ष भारती जनता पार्टी और उसके सहोगी दलों में कोई गतरोध होता है तो गोधी वीडिया उसे पूरी तरह से चुपा देता है ताजा मिसाल महराश की है महराश से क्या बड़ी खबर आ रही है दोस्तों महराश से बड़ी खबर यह आ रही है कि उद्धव सेना कॉंग्रेस और शरत पवार की NCP में तालमेल बन गया है जिसके अंतरगत उद्धव सेना जो है वो 21 सीटों पर शणाव लड़ेगी कॉंग्रेस 17 और शरत पवार की जो NCP वो 10 सीटों पर शणाव लड़ेगी मगर अडानी का ξणेल क्या खबर चला रहा है कि आखिर कॉंग्रेस लुटी पुटी शिवसेना खुटी पुटी NCP के सामने क्यों जुखी जबकि इस स्वक्त भारतिय जंता पार्टी गडबंधन में जबर्दस संकट चल रहा है दोस्ते मैं आपको बतला दूँ अब तक भाजपा ने करीब 24 एकनाच शिंदे ने करीब 8 और अजीद पवार की NCP ने तीन सीटों पर प्रत्याश्यों का एलान कर दिया है मगर अब भी एक दरजन सीटों पर मामला जो है फसा हुआ है और इस वक्त दिक्कत बहुत जादा है दोस्तों मगर गोदी मीडिया उसकी चर्चा नहीं कर रहा है गोदी मीडिया ये भी नहीं दिखा रहा है कि प्रधान मं कर रहा हूं दोस्तों गोधी मीडिया आपको ये भी नहीं बता रहा है कि प्रधान नंत्री बार-बार उद्धव ठाकरे का अपमान कर रहे हैं उन्हें टार्गेट कर रहे हैं मगर इस वक्त महराश की जमीन पर उद्धव ठाकरे के पक्ष में एक सहानुभूती की लहर उठ है क्योंकि सही मायने में बाला साथ ठाकरी की अगर हम विरासत की बात करें तो उसे उद्धव ठाकरे ही आगे ले जाएंगे आम जनता ऐसा महसूस कर रही है यही वज़ा है कि कॉंग्रेस भी उद्धव सेना की सामने चुकी है और ज्यादा सीटों पर उद्धव ठाकरे ज इस चीज़ बताई है वो बताते हैं हिंगोली के बारे में हिंगोली के बारे में एकनाच शिंदे जो होते हैं वो नाम एलांद करते हैं हेमंत पार्टिल का मगर भारतिये जनता पार्टी इस पर आपत्ती जतला देती है नतीजा क्या होता है हेमंत पार्टिल की जगा बाब प्रधानमंत्री नरेंद्र मुदी सूमबार को महराश्ट में थे, साथ में मुख्यमंत्री आदितनाद भी थे, प्रधानमंत्री बार-बार कह रहे थे, कि असली शिवसेना एकनाच शिंदे हैं, तो बड़ा प्रशने इतनी कम सीटों पर एकनाच शिंदे चुनाव क्यूं लड़ रहे हैं? क्या वज़ा है कि हिंगोली में इस तरह की दवंगई की जाती है? क्या वज़ा है कि बारामती में चुनाव लड़वाने के लिए आपको अजीत पवार की पतनी सुनेत्रा पवार को मैदान में उतारना पड़ता है सुप्रिया सुले के खिलाप साफ तोर पर दिखाई दे रहा है कि गड़ बंधन में all is not well मगर गोधी मीडिया आपको यह नहीं बता रहा है आपने एक और बात पर गोर किया होगा प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी अब महराश में भरष्टाचार की बात नहीं कर रहे है वो ये भी नहीं कह रहे हैं कि मैं भरष्टाचार के खिलाफ गारेंटी हूँ क्योंकि आपको याद करना पड़ेगा यही वो महराश की जमीन थी जिस पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने NCP को naturally corrupt party बताया था मगर आज जिस अजीद पवार को देवेंद्र फड़नवीस में जेल भेजने की बात की थी वो अजीद पवार आपके deputy chief minister है छगन भुजबल आपके साथ है आपके साथ Congress के अशोक चवाने जिस पर आपने गंभीर आरोप लगाये थे ब्रश्टाचार के वो भाजपा में है नाराएंड राने जिन पर गंभीर आरोप ब्रश्टाचार के थे वो आपके साथ हैं मगर प्रधान मंत्री महराश्ट में भरष्टाचार की बात नहीं कर रहे हैं आज जनता उन से सवाल पूछती उनके पुराने बयानों को लेकर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा जो अशोक चभाण आज राद सभा भेच दिये गए हैं उन अशोक चभाण के बारे में प्रधान मंत्री ने आज से पाँच साल पहले पिछले चुनावों में क्या कहा था ये सुनते हैं यहां माहराष्टर में इन लोगों ने किस तरह एक आदर सोसाइटी बनाने की कोशिश दी थी शहीदों के परिवार को दोखा दिया था इससे तो नांदेड और पूरा भारत भली भाती परिचित है इस तरह के गोटालों पर नजर रखने के लिए ही हमारी सरकार ने रेरा कानून बनाया है आज जनता प्रधान मंत्री के इसी बयान की याद उन्हें दिला रही है यही वज़ा है प्रधान मंत्री अब खुद को भरष्टाचार के खिलाफ गारंटी नहीं बता रहे हैं महाराश में गुप्त चुनावी चंदे के जरीए जो सारा खेल हुआ जिसकी पृष्ट भूमी महाराश्ट भी थी उसको लेकर सवाल किये जा रहे हैं उसको लेकर सवाल किये जा रहे हैं अगर प्रधान मंत्री के पास इसका जवाब नहीं है किसी भाष्पा के नेता के पास जवाब नहीं है याद कीजिए प्रधान मंत्री ने किस तरह से NCP के तमाम घोटालों को गिनाया था आज वही सोकॉल्ड घोटाले बाज उनकी गोद में आकर बैठे हुएं सुनिये प्रधान मंत्री ने NCP के बारे में क्या का था अगर मैं NCP की बात करूँ तो NCP पर भी करीब करीब सतर हजार करोर रुपिये के घोटालों का आरोप है महाराष्टर स्टेट कोपरेटिव बैंक गोटाला महाराष्टर सिंचाई गोटाला अवैद खनन गोटाला इनकी लिस्ट भी बहुत लंबी है इन पार्टियों के गोटालों का मीटर कभी डाउन ही नहीं होता आज NCP के वो तमाम नेता कॉंग्रेस के वो तमाम नेता जिन पर प्रष्टाचार के गंभीर आरोप है वो सब भाश्पा में शामिल हो गए है या भाश्पा गटबंधन में है बड़ा सवाल यही किया जा रहा है कि प्रधान मंत्री अपने इन पुराने बयानों को कैसे भूल सकते है आज उद्धव ठाकरे करारा प्रहार बोल रहे हैं प्रधान मंत्री पर वो कह रहे हैं यह उगाही पार्टी है यह वसूली पार्टी है और मुद्दा यहां गुप्त चुनावी चंदे का है आज भारती जनता पार्टी को समझ नहीं आ रहा कि हम कहां देखें इसी मंच पर मैंने कई बार कॉंग्रिस की आलोचना की है खास्तोर से गटबंधन को लेकर उनके जो तेवर रहे हैं बिहार उत्तरपदेश जैसे राज्यों में महराश में भी जब गतिरोच चल रहा था मैंने उसकी बात की थी मगर अफसूस की बात ही है दोस्तों गोदी मीडिया आपके सामने पूरी तस्वीर नहीं पहुँचाता है जिस तरह से मैं अपने इस मंच पर आप तक ए तस्वीर पहुचाता हूँ आखिर क्यूँ गोदी मीडिया आपको ये भी नहीं बता रहा कि किस तरह से ओधव ठाकरे के पक्ष में एक लहर, एक सहानभूती की लहर महराश में दिखाई दे रही है सवाल यही किया जा रहा है कि क्या सहानभूती की ये लहर वोटों में तबदील होगी क्योंकि पिशली बार मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा महराश में पूरा सूपड़ा साफ हो गया था महराश में खत्म हो गया था विपक्ष, पूरी कोशिशों के बावजूद और इस बार भी हम ये ना भूलें, NCP को BJP नेस्तनाबूत कर चुकी है शिव सेना को नेस्तनाबूत कर चुकी है इन दोनों पार्टियों के पास उनका चुनावी सिंबल तक नहीं रहा मगर बावजूद इसके अगर प्रधान मंत्री इतने नर्वस दिखाई दे रहे है भाश्पा इतनी असहच दिखाई दे रही है इसका मतलब ये हुआ कि लूट खसूट करने के बाद, नोचने के बाद भी शरत पवार की NCP और उद्धव ठाकरी की शिव सेना भाश्पा के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती बनी हुई है तो एक तरफ प्रधान मंत्री बार-बार कह रहे हैं कि असली शिव सेना हमारे साथ है वो उद्धव ठाकरे को नकली शिव सेना बता रहे हैं मगर दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे के पक्ष में एक साहन भूती दिखाई दे रहे है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के सीधे निशाने पर ये शक्स है यानि उद्धव ठाकरे लगातार उन पर निशाना साधा जा रहा है और आपको समझना पड़ेगा कि जनता के सामने क्या मुद्दे है जनता के सामने बाला साहब ठाकरी की विरासत है और वो देख रहे हैं कि किस तरह से निजी कारणों से अपनी राजनीतिक जान बचाने के लिए एक नाच्छिंदे ने शिव सेना को तोड़ दिया था बाकाइदा आपको याद होगा इंडियन एक्सप्रिस में दीप्तिमान तिवारी की रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया था कि विपक्ष के ऐसे 25 नेता हैं जो भाच्पा में शामिल हो गए या भाच्पा मुर्चे में चले गए उनमें से 23 के केसिस खत्म कर दिये गए और इनमें से महराश से बहुत बड़ी तादाद में नेता हैं एकनाच्शिंदे के बड़ी तादाद में नेता हैं जो अब ये कह रहे हैं कि जब से हम भाच्पा मुर्चे में गए हैं रात को हम चैन की नींद सो पा रहे हैं उद्धव ठाकरे यही मुद्दा उठा रहे हैं बार-बार आदित ठाकरे कह रहे हैं कि एकनाच्शिंदे हमारे घर में आये थे हमारे आखों के सामने वो रोय थे कि अगर हम भाच्पा के पास नहीं गए तो मुझे वो लोग जेल में डाव देंगे उद्धव ठाकरे ने याद कीजिएगा जब महराष्ट के कई प्रोजेक्स कई परियोजनाएं गुजराद गई थी तो उसे उन्होंने महराष्ट की अस्मिता के साथ जोड़ कर उठाया था जनता के सामने ये भी है क्योंकि अब मराठी अस्मिता भी सामने उभर कर आ रही है और इसका जवाब भाजपा के पास नहीं है इस वड़ भाजपा का जो मोर्चा है वो अवसर वादियों का एक मोर्चा बन कर रह गया है जहां जिन लोगों पर आप भरष्टाचार की आरोप लगा थे थे आज वही आपकी गूद में बैठे हुए इसका जवाब ना आमित शाह के पास है ना इसका जवाब प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के पास है और हकीकत यह है दोस्तों ये फाक्स है प्रधान मंतरी को जवाब देना पड़ेगा एक तरफ आप उद्धव ठाकरे पर हमला बूल रहे है मगर इस सवाल का जवाब तो दीजे की अजीद पवार आपके मोर्शे में क्या कर रहे है अशोक चमान जिन पर आपने हमारे शहीदों का अपमान करने का और भश्चाचार करने का आरोप लगाया था वो राजसभा में क्यूं गए वो भी भाजपा की तरफ से तो ये तमाम फाक्स हैं अब चुनौती विपक्ष के सामने है कॉंग्रिस की सबसे बड़ी चुनौती है वो भाजपा की हाथ में है शुनाव आयोग पूरी तरह से भाजपा की सामने नत्मस्तक है सामदाम दंड भेच से एजनसीज के जरीए अब भी विपक्ष पर निशाना साथा जा रहा है इसकी धेरों मिसाले हैं दिल्ली में आप देखी रहे हैं तो ये तमाम चुनावतियां इस वक विपक्ष के सामने हैं बड़ा सवाल ये इन चुनावतियों के रहते हुए क्या महराष्ट में विपक्ष लड़ाई लड़ पाएगा क्या उद्धव ठाकरे के पक्ष में इतनी सहानुभ होती है कि वो महराष्ट की बाजी परट देगा क्योंकि गोदी मीडिया जो गतिरोद चल रहे हैं उसकी चर्चा बिलकुल नहीं कर रहा है और ये अपने आप में कितना शौकिंग है मैंने आपको मिसाल बताई अडानी की नियूस चैनल की तो ये तमाम मुद्दे हैं जिसे नजर अंदाज नहीं किया जा सकता मगर यकीनन दोस्तों महराष्ट में मुकाबला बहुत दिल्चस्प है तमाम सर्वेज जो ये बता रहे हैं कि भाजपा को 400 के करीब सीटे मिलेंगी ये सर्वेज भी उद्धव ठाकरे कॉंग्रिस और शरत पवार की एंसीपी को महराष्ट में लडाई में बता रहे है ये कह रही है कि दोनों को बराबर बराबर 24-24 सीटे मिल जाएंगी ऐसे सर्वेज भी ऐसे वाहियात सर्वेज भी ये दावा कर रहे हैं अब देखना ये है दोस्तों कि जमीन पर क्या तस्वीर सामने उभर कर आती है मगर महराष्ट का मुकाबला बहुत दिल्चस्प है दोस्तों अब इसार शर्मा को दीजे अजाज़त नमस्कार स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजे सच में मेरा साथी बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प इन में से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये